हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आर के और आज मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप Google Play Balance को अपने Bank Account में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। ये गूगल मैंने प्ले स्टोर ओपन कर रखा है। प्ले स्टोर के यहाँ पर जो आ, प्रोफाइल का जो फ़ोटो बना होता है उस पर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर पेमेंट एंड सब्सक्रिप्शन का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर जब हम क्लिक करते हैं और पेमेंट मेथड में जाते हैं तो आपका जो भी बैलेंस आपका प्ले स्टोर में पड़ा होता है ईमेल आईडी पर, जो भी ईमेल आईडी आपने लगा रखी होगी प्ले स्टोर पर, वो बैलेंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। हो सकता है आपने गलती से बैलेंस ऐड कर दिया हो या फिर आपने गूगल ओपिनियन रिवॉर्ड एक आती है ऐप, उसके ज़रिए कमाए हों पैसे, और जो भी ये पैसे यहाँ पर होंगे उनको हम Bank Account में कैसे ट्रांसफ़र करेंगे वो मैं आपको लाइव दिखाऊंगा। तो सबसे पहले हमें एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी, तो यहाँ पर मैं बैक कर देता हूँ। तो बैक करने के बाद यहाँ पर मैं Google Play Store के होम पेज पे आ गया हूँ। यहाँ पर सर्च बार पे क्लिक करेंगे और एक ऐप की हमें ज़रूरत पड़ेगी, RewardConverter. इतना बस टाइप करके आप सर्च करोगे तो सेकंड नंबर पर RewardConverter की ए, ये वाली ऐप आपको देखने को मिल जाएगी। RewardConverterIndia RCI इतना लिखा होगा और यही लोगो होगा। इसको आपको डाउनलोड कर लेना है। पहली बार जब आप डाउनलोड करोगे इस ऐप को तो यहाँ पर आपको लॉगिन करना होगा। तो यहाँ पर ये बता रहा है कि कैसे कैसे इस ऐप को इस्तेमाल करना है। मैं यहाँ पर स्किप कर देता हूँ डायरेक्ट और यहाँ पर हम लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के लिए आप उसी ईमेल आईडी का इस्तेमाल करिए जिसमें आपके पैसे पड़े हुए हैं, जिस पे आपने प्ले स्टोर पर जिस ईमेल आईडी से लॉगिन किया हुआ है, जिसमें आपके पैसे हैं, उसी ईमेल आईडी से यहाँ पर आप लॉगिन कर सकते हो। साइन इन विद गूगल पे क्लिक करोगे, ऑटोमेटिकली आपके मोबाइल पर जो भी ईमेल आईडी लगी होंगी वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर साइन इन के लिए यहाँ पर आ गया है, तो यहाँ पर मैं कंटिन्यू कर देता हूँ। कंटिन्यू करते ही यहाँ कंटिन्यू जैसे ही करोगे आपका होम पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा आपकी ऐप का, और ऐप कुछ इस तरह की आपको देखने को मिलेगी। यहाँ पर कितने रुपए आपको कन्वर्ट करने हैं वो आपको यहाँ पर अभी डिसाइड करना है। आपके जितने भी रुपए हों उतने ही रुपए आपको यहाँ पर सिलेक्ट करने हैं। मान लीजिए मैं हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर अपने Bank Account में ट्रांसफ़र करना चाहता हूँ, तो हंड्रेड पे मैं क्लिक कर दूंगा। ठीक है, जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर ये ग्रीन, ग्रीन कलर का हो जाएगा। उसके बाद किस में आपको लेने हैं, Paytm में लेने हैं, upi आईडी पे लेने हैं या पेपल में लेने हैं, वो आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। मैं यहाँ पर upi आईडी में लूँगा। upi आईडी पे जैसे ही क्लिक करोगे ये भी ग्रीन हो जाएगा। उसके बाद नीचे की साइड में upi आईडी यहाँ पर नीचे डालने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, तो यहाँ पर हम upi आईडी डाल देंगे। तो जैसे ही आप upi आईडी यहाँ पर अपनी डाल देते हो उसके बाद कन्वर्ट रिवॉर्ड का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करना है।
जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि हंड्रेड रुपीज़ में आपको कितने रुपए मिलेंगे। प्ले पॉइंट देख रहे हो आप, हमने हंड्रेड सेलेक्ट किया था और पे आउट यहाँ पर लिखा हुआ है कि साठ रुपये हमें मिलेंगे पे आउट में, ठीक है। यानी हंड्रेड रुपये अगर हम कन्वर्ट करते हैं तो साठ रुपये मिलेंगे। उसी तरह से अगर आप दो सौ रुपये यहाँ पर कन्वर्ट करते हो तो एक सौ बीस रुपये आपको मिलेंगे, यानी अस्सी रुपये का यहाँ पर, यानी फोर्टी परसेंट का यहाँ पर चार्जेस लगते हैं। फोर्टी परसेंट यहाँ पर जो हमारे पैसे हैं वो कट कर लिए जाते हैं और सिक्सटी परसेंट हमें दिए जाते हैं, ठीक है। तो सिक्सटी परसेंट जो अमाउंट है वो हमारे Bank Account में डाल दिया जाएगा। तो हम कन्वर्ट रिवॉर्ड मनी यहाँ पर लिख के आ गया है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर हमारा Google Play Balance यहाँ पर दिखाने लगा है। नीचे देखिए लिख के आ गया है और यहाँ पर हमें बाय वाले पे क्लिक करना है। नीचे बाय का ऑप्शन आ जाएगा, बाय पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपका जो पासवर्ड है अपने जीमेल आईडी का, जो हमारी प्ले स्टोर पर लगी है जिसमें हमारे पैसे पड़े हुए हैं, उसका पासवर्ड हमें यहाँ पर डालना होगा। तो मैं पासवर्ड यहाँ पर डाल देता हूँ। डालने के बाद यहाँ पर वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। वेरीफाई पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर प्रोसेसिंग होने लगेगी और प्रोसेसिंग होते ही यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल हमारी हो गई है, ठीक है। अब हमें कुछ नहीं करना, नॉट नाउ डायरेक्ट बैक आ जाते हैं। तो यहाँ पर हम बैक आ गए हैं इस ऐप पर और ऊपर की साइड में मैसेज भी आ गया है यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेशन हंड्रेड पॉइंट कन्वर्टेड और सिक्सटी रुपीज़ जो हैं वो हमारे Bank Account में भेज दिए जाएंगे सेवन वर्किंग डेज़ में। और बाई चांस अगर आपको देखना हो कि मैंने कन्वर्ट किए हैं पैसे वो कहाँ पर दिखाएगा मुझे, तो नीचे की साइड में यहाँ पर होम पेज होता है, वहीं नीचे की साइड में मोर का ऑप्शन होता है, मोर पे क्लिक करिए और यहाँ पर ऑर्डर्स का ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पर पीले कलर में, येलो कलर में। ऑर्डर्स पे जैसे ही क्लिक करोगे तो जो भी हमने ऑर्डर डाला है वो यहाँ पर हमें देखने को मिल जाएगा। तो फाइनली यहाँ पर मुझे कन्वर्ट किए हुए आठ से नौ दिन के आसपास हो गए हैं और मुझे पैसे रिसीव हो चुके हैं। वो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे आपको पता चलेगा। पहला तो आपके अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा, वहीं से देख सकते हो। साथ में ये ऐप जो हमारी ऐप है, मैं बैक करके दिखाता हूँ, रिवॉर्ड वाली, RewardConverter की। इस पर ही जैसे ही आप आओगे यहाँ पर मोर पे फिर से आओगे, ऑर्डर्स में आओगे और ऑर्डर्स में जैसे ही आप आओगे तो आपको यहाँ पर ऑर्डर क्रिएटेड हमने दिखाया था कि ऑर्डर हमने इक्कीस अप्रैल को डाला था और उसके बाद प्रोसेसिंग में चला गया यहाँ पर और प्रोसेसिंग में हमारे क्रेडिट होने में पैसे उन्नीस अप्रैल को यहाँ पर रिसीव हुए हैं। तो करीब आठ से नौ दिन का टाइम लगा है हमें यहाँ पर सिक्सटी रुपीज़ रिसीव होने में। तो इस तरह से आप कन्वर्ट कर सकते हो, लेकिन मैंने शुरू में बताया था कि पाँच से छः दिन में आपके अकाउंट में आ जाएंगे। हाँ, लेकिन ऐसा होता है कभी-कभी ट्रांजेक्शन ज़्यादा लगते हैं तो दो तीन दिन एक्स्ट्रा लग जाते हैं।
और लेकिन कभी-कभी पैसे जल्दी भी रिसीव हो जाते हैं, क्योंकि मैंने पहले भी इससे कन्वर्ट किया था तो पहले मुझे से छः दिन में पैसे रिसीव हो गए थे, लेकिन इस बार करीब आठ से नौ दिन लग गए पैसे रिसीव होने में। तो इस तरह से आप प्ले स्टोर से जो भी आपके पैसे पड़े हुए हैं उनको ईजिली कन्वर्ट कर सकते हो। फोर्टी परसेंट का चार्ज लेता है और सिक्सटी परसेंट आपको आपके पैसे रिसीव हो जाएंगे। और अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है यहाँ पर पैसे कन्वर्ट करने में तो कमेंट बॉक्स में बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।